तो दोस्तों, कई बार क्या होता है, किसी की औलाद घर से गायब हो जाती है। मान लीजिए बेटा था, नाराज़ होकर चला गया, कहीं लड़कर चला गया, कहीं पर कोई अपनी ज़िद मनवानी थी उसके कारण चला गया, या फिर ऐसा समय आ रहा है कि दो चार छः दिन हो गए कहीं उस बच्चे का आता पता ही नहीं है। इस केस में देखिए, परिवार का कोई भी व्यक्ति अगर मान लीजिए ऐसे केस में घर से चला जाए तो परेशानी तो होती ही है, और ख़ासकर जब औलाद घर से गायब हो जाए और एक दिन भी अगर वो गायब रहे तो घर वालों का खाना पीना उठना बैठना सब मुश्किल हो जाता है। माता पिता यहाँ वहाँ फ़ोन खटखटाते फिरते हैं, यहाँ पता करते हैं, दोस्तों के पास पता करते हैं, कहीं कंप्लेंट देकर आते हैं पुलिस में, कहीं कुछ भी, सारे पैंतरे आजमाते हैं। पर मैं आज मैं उन माता पिताओं की दुख की इस घड़ी को कम करने के कुछ उपाय देने वाला हूँ। अगर आपके घर से आपका बेटा घर छोड़कर चला गया है तो आपको सिंपल सा एक काम करना है। 400 ग्राम आपको काले तिल लेने हैं, 400 ग्राम आपको सफ़ेद तिल लेने हैं, दोनों मिला लीजिए तो ये 800 ग्राम हो गए। अब ये तिल आपको ले जाने हैं दिन के समय, दिन के समय शमशान घाट में जाके आपको फेंक देने हैं। अब ये फेंकना और ये सब कुछ, इसके पीछे क्या कारण है, आपको लॉजिक भी पता होना चाहिए। क्यों ये शमशान घाट में ही फेंकवाए गए, क्यों काले सफ़ेद तिल ही लिए गए, इसको फेंकने से क्या मेरा बच्चा वापस आ जाएगा? जी हाँ, आपको यही चीज़ें पता होनी चाहिए। अगर ये चीज़ें पता होंगी तो आपको उपाय करते हुए ना तो डर लगेगा, ना ही आप घबराओगे। आपको पता होगा कि मैं ये काम किस लिए कर रहा हूँ, इसका फ़ायदा क्या होगा। अब आप समझिए, सबसे पहले तो ये समझिए आपका संतान का घर कौन सा है। कुंडली में पांचवा घर आपकी संतान का घर होता है। अगर पांचवा घर संतान का है तो चौथा घर आपके लिए क्या हुआ? चौथा घर माता की गोद हुआ। चौथा घर माता की गोद हुआ। आपने दो चीज़ें समझ ली। अब पांचवें घर से सीधा आप जोड़ेंगे पाँच छः सात आठ, तो ये हो गए टोटल चार। यानी कि पांचवा जो कि आपकी संतान है उसका चौथा घर हुआ आठवां घर। तो आठवां घर होता है शमशान का। आपने शमशान में जाके चीज़ें फेंकी जो कि आपके द्वारा फेंकी गई, वो आपका आठवां था, मगर आपकी औलाद के लिए किया गया उपाय उसका चौथा घर था। तो चौथा घर होता है माता की गोद। ऐसे केस में अगर व्यक्ति, बच्चा कहीं पर खो गया है, बच्चा नहीं मिल रहा है, घर से भाग गया, कुछ भी दिक्कत है, तो आप चुपचाप किसी भी दिन दिन के समय 400-400 ग्राम ये काले सफ़ेद तिल लीजिए, ले जाके शमशान में फेंक दीजिए। और देखिए, इस उपाय के करने से ही तुरंत मात्र से ही आपको हो सकता है बच्चे का ठिकाना पता लग जाए, या फिर बच्चा जो रूठ कर चला गया था आपका खुद ब खुद वापस आ जाए।
तो मैं तो यही प्रार्थना करता हूँ कि बच्चा सुख सलामत हो और घर पर आ जाए, पर ये उपाय इतना इफ़ेक्टिव है कि आपके उपाय करने के दिन से ही ये उपाय आपको रिजल्ट दिखा देता है। बच्चा आपका चला गया, देखिए संतान का घर पांचवा ही है और पांचवा घर के लिए काले सफ़ेद तिल ही इस्तेमाल करेंगे, चाहे वो लड़की है चाहे वो लड़का है, कोई भी है, काले सफ़ेद तिलों का ही इस्तेमाल होगा। अब देखिए केतु जो है वो हमारी गाड़ियों को भी रिप्रेजेंट करता है। कई बार लोगों की गाड़ियाँ चोरी हो जाती हैं, गुम हो जाती हैं, कहीं पार्किंग से उठा के ले गए, कहीं घर के बाहर से उठा के ले गए। अगर आपकी गाड़ी भी चोरी होती है, गाड़ी गुम गई, कुछ भी है, तब इस केस में भी आप ये उपाय कर सकते हैं, क्योंकि केतु वाहन को रिप्रेजेंट करता है और ऐसे व्यक्ति के केस में जो गाड़ी गुम हो गई है, अगर वो ये उपाय करता है तो गाड़ी के पता लगने के किसी ना किसी रूप में चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। गाड़ी कहीं मिल जाती है, पुलिस से कहीं पर आपको खबर आ जाती है कि आपकी गाड़ी मिल गई, तो इससे बड़ी खुशी कुछ नहीं होती कि आपकी खोई हुई चीज़ मिल गई। तो दोस्तों ये उपाय बहुत छोटा सा है पर बहुत इफ़ेक्टिव उपाय है। दिन के समय उपाय होगा, किसी भी दिन उपाय कर लीजिए। काले सफ़ेद तिल 400-400 ग्राम लेके आप जाके शमशान में फेंक दीजिए और इसका इफ़ेक्ट देखिए, आपकी गुमी हुई गाड़ी, बच्चा, कुछ भी है तो आपको तुरंत उसका खबर मिल जाएगी। आपके घर से जो खुशियाँ जा चुकी थी वो खुशियाँ वापस आ जाएंगी। तो दोस्तों मिलते हैं नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए अपने सुभाष भाई को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।